तो हेलो गाइज, आज हम बात करने वाले हैं CBSE senior secondary school circular syllabus के बारे में, जो 2024 से लेकर 25 के बीच जो बोर्ड एग्जाम होगा, यानी 2025 में जो बोर्ड एग्जाम होगा उसके पे हम आज टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं। उसके साथ ही आपको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जानकारी होना चाहिए, जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, तो ये सब आपको यहाँ पे जैसे सीबीएसई का जो सर्कुलर है वो रिलीज कर दिया जाता है हर साल अप्रैल में। और आप देख सकते हैं क्या क्या सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हैं। पहला लैंग्वेज, फिर सेकेंड लैंग्वेज, थर्ड सब्जेक्ट, तीन और चार पाँचवा सब्जेक्ट कंपल्सरी है। उसके बाद लैंग्वेज थ्री या तो सिक्स सब्जेक्ट आप ले सकते हैं। उसके बाद इंटरनल जो स्कूल के हाथ में असेसमेंट रहता है वो है health, physical education, work experience, general study. Class twelfth and class eleventh की बात कर रहे हैं हम लोग। उसके ऊपर लैंग्वेज है, ह्यूमैनिटी एंड सोशल साइंस है, साइंस है, मैथ है, बिजनेस कॉमर्स में इलेक्टिव है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कौन सा स्ट्रीम को आप चूज करते हैं। उसके बाद आज हम टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो सीबीएसई का जो बोर्ड एग्जाम होगा वो 2025 में, वो सुनने में तो ऐसे मीडिया रिपोर्ट का माने और कुछ मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का माने तो दो बार कंडक्ट करने की बात की गई थी। जो पहला बोर्ड एग्जाम जो कंडक्ट करने का जो पहला जो बोर्ड एग्जाम होगा वो नवंबर और दिसंबर के बीच में, उसके बाद फिर होगा आपको फरवरी से लेके मार्च के बीच में, और दोनों का जो बेस्ट स्कोर आएगा वही आपके फाइनल एडिट किए जाएंगे स्कोर मार्कशीट पे, यानी मार्क्स फाइनल जो बेस्ट स्कोर होगा दोनों में वो ऐड होगा। उसके बाद वही सेम चीज़ यहाँ बताया गया है कंपल्सरी एडिशनल सब्जेक्ट जो हम लोग अभी बात कर रहे हैं कुछ देर पहले, यहाँ पे देख सकते हैं सब्जेक्ट कौन कितना मार्क्स का, कितना इंटरनल है, कितना प्रैक्टिकल है। एकेडमी सब्जेक्ट भी आप देख सकते हैं, फिर से यहाँ पे इलेक्टिव सब्जेक्ट भी देख सकते हैं क्या। और ये सब सब्जेक्ट क्यों पढ़ने चाहिए, ये जॉब रोल के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं। आजकल काफ़ी इंडिया में बेरोजगारी ज़्यादा है, तो इसलिए ये सब आप, आप सीख सकते हैं, पढ़ सकते हैं शुरू से ही, ताकि आपको पुशअप मिले आपके आगे करियर में ग्रो करने के लिए। इस वीडियो में मेनली हमारा बात करने वाले हैं, इसमें दोनों भाषा का आप यूज करके भी आंसर दे सकते हैं। जो एनुअल एग्जाम होता है वो एनुअल वो board examination entire the syllabus for the syllabus is awarded grade nine basic point each elective subject forwarded grading pushup. तो ये जो ग्रेड है ये सब इम्पोर्टेंट है और इसका कुछ रूल होता है जो आप ग्रेड को इसको देख के समझ सकते हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं senior secondary school circular class eleventh का पहले चर्चा करेंगे। जो सीबीएसई का जो न्यू पैटर्न आया है उसमें कॉम्पिटेंसी Focus on the question form of MCQ, case study, source of basis integration question, objective types like fill in the blank, MCQ, case study, source integrated question 50% ये जो है इसे सवाल आपसे पूछे जाएंगे, यानी 50% क्वेश्चन मतलब आपको यही रहेगा। उसके बाद बात करें हम लोग एमसीक्यू, तो एमसीक्यू भी आएगा, सेलेक्ट रिस्पॉन्स टाइप्स, वो 20% आपका रहेगा। क्लास एलेवेंथ के हम लोग बात कर रहे हैं अभी। क्लास ट्वेल्थ में 50% आपसे पूछे जाएंगे competency based questions in the form of MCQ, case based question of source based integrated for objective types 50% class twelfth में पूछे जाएंगे, जबकि क्लास एलेवेंथ में 40%। एमसीक्यू दोनों में सेम वेटेज रहेगा, क्लास एलेवेंथ में चाहे क्लास ट्वेल्थ में बीस ही परसेंट आएगा। उसके बाद हम लोग बात कर रहे हैं कंस्ट्रक्टिव क्वेश्चन, जो आप बना के जो खुद से लिखते हैं, जिसमें दो तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, शॉर्ट क्वेश्चन आंसर और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर टाइप। जो एग्जिस्टिंग पैटर्न में है तो वो 30% रहेगा क्लास ट्वेल्थ के लिए और क्लास एलेवेंथ के लिए 40% रहेगा। और आप यहाँ पे देख सकते हैं रेंज। और मेनली जो आपको फोकस करना चाहिए हमारे हिसाब से, आप एमसीक्यू पे फोकस कीजिए, जो 20% क्वेश्चन है, चाहे क्लास एलेवेंथ में हो चाहे क्लास ट्वेल्थ का विद्यार्थी हो। क्लास ट्वेल्थ का विद्यार्थी को भी फोकस करना चाहिए 50% जो एमसीक्यू के फॉर्म में, case based study question, source based study question, objective types, fill in the blanks, true false, assertion, single choice, statement which statement are correct not, this type of format को आप क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं। एमसीक्यू 20% और फिर जो लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन आंसर हुआ 30%। तो आप पैटर्न समझ ही गए होंगे कैसे कैसे एग्जाम हो रहा है। उसके बाद हम कुछ और चीज़ों पे बात कर लेते हैं, जैसे कि आप एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन पढ़िए, रियल लाइफ बेसिस प्रॉब्लम कीजिए, जो सिचुएशन को आप समझ सकते हैं। और एन पी ए 2020 लागू हो चुका है, आपको पता ही होगा। तो अभी आप लोग सेके-, सेक-, सीनियर सेकेंडरी स्टेज में चल रहे हैं, तो आप लोगों का प्रयास ये होना चाहिए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कैसे करेंगे। तो एन सी ई आर टी की बुक सी बी एस ई का जो पैटर्न के अकॉर्डिंग है, जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उसको पूरे पढ़िए, डिटेल समझिए। उसके बाद पी बाई क्यू लास्ट के 5 ईयर भी लगाइए, एम सी क्यू क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, केस स्टडी क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए। बहुत सारे मटेरियल्स आपको सी बी एस ई की वेबसाइट पर ऑलरेडी मिल जाएंगे, आप जाइए वहाँ पे ढूंढिए उनको। स्टडी मटेरियल सी बी एस ई के साइट पर एडिशनल प्रैक्टिस और इसका सैम्पल पेपर जरूर कीजिए। सबसे पहले तो सैम्पल पेपर को समझिए। सी बी एस ई सितंबर या अक्टूबर के महीने में रिलीज कर देती है सैम्पल पेपर, या तो जनवरी में रिलीज कर देती है।
ज़्यादातर मतलब एग्ज़ाम से तीन महीना, चार महीना पहले सीबीएसई उसको रिलीज़ कर देती है अपना सैंपल पेपर, ताकि बच्चों को आइडिया लग सके क्वेश्चन जो है इस बार किस पैटर्न पे आधारित आपसे कैसे पूछे जाएँगे। वो एक आइडिया होता है, कुछ लोग उनको रट लेते हैं और समझते हैं यही क्वेश्चन आएगा, ये गलत है, ऐसे नहीं होता है। और जो सीबीएसई का न्यू जो एग्ज़ाम पैटर्न है वो काफ़ी बिल्कुल अच्छा है, क्योंकि सबको एम सी क्यू क्वेश्चन मिल जाएगा, किस स्टडी क्वेश्चन मिल जाएगा पचास परसेंट, फिर बीस परसेंट एम सी क्यू हो गया, सत्तर परसेंट तो यही हो गया आपका। और डिस्क्रिप्शन जो है थर्टी परसेंट यानी टोटल का हंड्रेड मार्क्स। और आपको एग्ज़ाम देने होते हैं सत्तर मार्क्स का, जिसमें सत्तर में आपको पास करने के लिए तैंतीस परसेंट ज़रूरत होता है, यानी छब्बीस नंबर चाहिए। बाकी का जो तीस नंबर है आपका प्रैक्टिकल में, तो प्रैक्टिकल जिन सब्जेक्ट का होगा आपको पता ही होगा। फिर उसके बाद जैसे इंग्लिश मैथ है तो इसमें एटी एटी मार्क्स का थ्योरी होता है, इसमें पास पास करने के लिए आपको ट्वेंटी सिक्स मार्क्स चाहिए। लेकिन जो सत्तर का जो एग्ज़ाम होता है उसमें पास करने के लिए आपको चाहिए तेईस मार्क्स। यानी आप सिक्सटी का एग्ज़ाम देते हैं या फिफ्टी का एग्ज़ाम देते हैं तो आपको आपको चाहिए तैंतीस परसेंट। सेपरेट थ्योरी में तैंतीस परसेंट अंक चाहिए पास करने के लिए क्लास ट्वेल्थ और क्लास अलेवेंथ का एग्ज़ाम। और प्रैक्टिकल में अलग से आपको तैंतीस परसेंट चाहिए। तो किसी भी प्राइवेट कैंडिडेट या रेगुलर कैंडिडेट विद्यार्थी को दिक्कत नहीं होना चाहिए बात समझने में। धन्यवाद।